हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं साक्षी केशरवाल, आपकी मैथमेटिक्स मेंटोर, आपकी टीचर, आपकी गाइड। तो आज आप लोग क्या करने वाले हैं? आज हम करेंगे practical geometry, मतलब so much of practicality we are going to learn today. So यार बेटा, अभी तो क्या मैम ने बहुत सारी ज्योमेट्री पढ़ाई, तीन चैप्टर ज्योमेट्री पढ़ाए। कुछ बच्चों को समझ में आया होगा, कुछ बच्चों को ऐसा लगा होगा यार वाई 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 ज्योमेट्री। तो ज्योमेट्री का ये बहुत ही, जितनी चीजें पढ़ रहे थे हम अभी तक, क्या क्या पढ़ के आए हम, पाइथागोरस थ्योरम पढ़ के आए, हम ट्रायंगल्स इनइक्वालिटी पढ़ के आए, हम कॉन्ग्रुएंसी के क्राइटेरियाज पढ़ के आए। तो उन कॉन्ग्रुएंसी के क्राइटेरियाज क्या मैम आपने जितनी चीजें पढ़ाई क्या सच्ची सच्ची मुच्ची मुच्ची होता है कि नहीं होता है? होता है। तो उसको आज हम लोग क्या करने वाले, सीखने वाले हमारे प्यारे से बच्चों के साथ। तो हमारे जो प्यारे से बच्चे हैं, आज क्लास में स्टार्ट करने से पहले क्या क्या आपको लेके आना है? आपको लेके आना है अपना कॉम्पास, राइट, अपना प्रोटेक्टर और अपनी स्केल, पेंसिल और इरेजर और शार्पनर चलेगा तो अच्छी बात है। तो ये सब चीज तैयार होके बैठिए और कॉपी को खोलिए और ध्यान से सारी बातें सुनते जाइए। तो अभी क्या करेंगे कि आज की क्लास में मैम आपको क्या-क्या पढ़ाएगी, मैम आपको पढ़ाएगी, मैम आपको अच्छा पढ़ाएगी, मैम पढ़ाएगी कि पैरेलल लाइंस कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, मैम ट्रायंगल्स कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं पैरेलल लाइंस कैसे स्टार्ट करते हैं। तो पैरेलल लाइन स्टार्ट करने से पहले चलो एक बात बता देती हूँ। मैम लाइन सेगमेंट क्या होता है? मैम लाइन सेगमेंट वो होता है जिसके दो एंड पॉइंट्स होते हैं। तो ये इसका एंड पॉइंट ए और एक एंड पॉइंट एफ, तो ये आपका क्या हो गया, लाइन सेगमेंट हो गया। फिर इसके बाद हमको पता है परपेंडिकुलर लाइंस क्या होती हैं। अगर आपने कोई भी एक लाइन बनाई बच्चे, एक लाइन बनाई और उस लाइन पे आपने एक परपेंडिकुलर एक्स वाई बनाया, तो इसे क्या बोलते हैं, both the lines are perpendicular to each other. अब ये तो खाली बेसिक बेसिक सी चर्चा थी। अब हम बेसिक आज क्या पढ़ने वाले, construction of a line. Basically ये लाइन का कंस्ट्रक्शन कैसे है, how to construct a parallel lines, right. तो कंस्ट्रक्शन ऑफ पैरेलल लाइंस अगर आप ध्यान से देखो तो कंस्ट्रक्शन ऑफ पैरेलल लाइन मैं आपको ऐसे भी सिखा सकती हूँ। मान लीजिए ये आपका शीट ऑफ पेपर है, राइट, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, आप भी अपने हाथ में उठाओ। अब इस शीट ऑफ पेपर पे आराम से, पहली बात तो जो हम लोग कॉपीज में लिखते हैं उसमें बहुत सारी लाइंस होती हैं, हमें क्या बनानी है, पैरेलल लाइंस बनानी है, राइट। तो construct a parallel lines to a given line through a point not on a line. तो मान लेते हैं कि आपने क्या किया, अपने कॉपी को एक पेज लिया, राइट, ये आपको पेज दिख रहा है, मैं एक अच्छा सा पेज लेती हूँ, राइट। कैसा पेज लेती हूँ, एक अच्छा सा पेज लेती हूँ। देखो अच्छा सा पेज लेने में एक प्लेन सा पेज लिया। अब प्लेन से पेज पे क्या करो, एक पॉइंट अपने मन से जहां भी बनो वहां पर बना दो। मैंने बनाया, ऐसे सेंटर में फोल्ड करती हूँ। क्या किया मैंने, एक सेंटर पे फोल्ड कर दिया, तो आपका मन है जैसे बनाना वैसे बना दो। अब मैंने क्या किया, अब मेरे पास अभी तो पेन है नहीं, है ना, आपके पास तो पेन है, तो कोई नहीं, हम इस पे क्या मानते हैं, मैंने एक क्या किया, एक पॉइंट मैंने एकदम सेंटर पे बनाया। क्या बनाया, एकदम सेंटर पे बनाया। तो इससे क्या हुआ, एक सेंटर पे लाइन पॉइंट आया, that is this is your centre point, right. अब ये आपका जो सेंटर पॉइंट था, अब इस सेंटर पॉइंट से आपने क्या किया कि आपको लाइंस पैरेलल बनानी है। तो जैसे आपने ये लाइन ऐसी बनाई तो इस लाइन को वापस से ऐसे फोल्ड कर दो, हाँ या ना। तो अब एक बात बताओ, चलो पहले मैं एक चीज बताती हूँ, एक चीज बताओ बेटा, ये एक लाइन आपने बनाई, आपने एक लाइन ये बनाई, तो इन दोनों के बीच में कैसा एंगल फॉर्म हुआ, कैसा फॉर्म एंगल हुआ, angle that is what, that is 90 degree form हुआ। अब क्या हुआ, अब ये आपने एक लाइन बनाई और इस पे आपने एक पॉइंट यहां पर लिया, ठीक है, इसी पे एक पॉइंट लिया। अब उस पॉइंट पे, इसी लाइन पे एक पॉइंट लो और उस पॉइंट पे क्या करो, एक ऐसा सा पेज बना दो। कैसा पेज बना दो, ऐसा सा पेज बना दो। देखो कुछ नहीं, फोल्ड करते हुए चले जाओ, है ना। अब ये पॉइंट को तुमने उठाया और फोल्ड कर दिया, तो अब ये जितनी भी लाइंस इसके अंदर बनी, देखो ये लाइंस बनी, राइट, फिर ये वाली लाइंस बनी और ये वाली लाइंस बनी, तो ये लाइंस क्या है, एक सबके पैरेलल है कि नहीं है। अब this is the construction of a parallel line. क्यों मैम? क्योंकि हमको पता है कि मैम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। को इंटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ऑल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर एंगल 90 बनाया तो यहाँ पर भी एंगल कितना बनाया, 90 बनाया, तो इसमें हम ये भी बोल सकते हैं को इंटीरियर एंगल की वजह से हुआ। अगर बेटा यहाँ 90 बनाया तो यहाँ पर भी क्या बनाया, 90 बनाया, तो ये बेसिकली क्या कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से हो गए। तो इस तरह से आप तो ये पेपर से ऐसे ऐसे बना बुनू के सीख सकते हो, बट आप अपने कॉम्पास से कैसे बनाओगे, क्योंकि स्कूल में मैम तो मार्क्स उसी से ही देती हैं, क्योंकि मैम ने तो नहीं बोला कि यार पेपर से बनाओ। तो इसको, ये जो आपका ये है, इसको और इसको कैसे यूज करेंगे, तो अपनी पेन कॉपी को स्टार्ट करिए। पहली बात, पहला जो आपसे क्वेश्चन क्या बोलता है, आपसे क्वेश्चन बोलता है स्टेप वन, क्या बनाना है, पैरेलल लाइन बनानी है। पैरेलल लाइन कहाँ बनानी है, through a point not on a line. तो पहली बात, वो जो पॉइंट है उस लाइन पे नहीं है, राइट, उस पॉइंट पे नहीं है। तो क्या करेंगे, फिर बोला है take a line L and a point A outside the L. तो पहले आपने क्या बनाया, एक लाइन बनाया और उस पे एक क्या लिया, एक लाइन एल बनाया, this is line L, और एक पॉइंट क्या लिया, ए बाहर लिया। फिर स्टेप टू क्या करेंगे मैम, स्टेप टू को ए बी को हम क्या करेंगे, किसी भी बी पॉइंट लो लाइन पे और ज्वाइन कर दो। ज्वाइन कर दिया। अब ज्वाइन करने के बाद यहां पर क्या लो, अपना कॉम्पास लो। क्या लो बेटा, अपना कॉम्पास लो, ठीक है। अब यहां पर आपने क्या लिया, अपना कॉम्पास लिया। Taking B as a centre and a convenient radius, draw an arc L at the C. तो आपको क्या करना है, अपना जो कॉम्पास है, this is your compass, put your needle at over here, यहां अपना नीडल रखो और ऐसे आर्क खींच दो। कैसे खींच दो, ऐसे आर्क खींचो। नीडल को कहाँ रखना है, बी पॉइंट पे रखना है, और अपने मन से इसको खोलो और आर्क को खींचो। तो ये कैसा बनेगा, ऐसा बन जाएगा, है ना।
ऐसा बना। अब ये जो तुम्हारा आर्क था एल पे किस पे मिला, सी पे मिला और डी पे मिला। अब सेम यही जो आर्क आपने खोला था, चेंज नहीं करना है। तो स्टेप फोर में क्या करना है आपको, स्टेप फोर पे सेम इसी आर्क को रख के कहां पर रखना है, ए वाले पॉइंट पे रखना है। कहां रखना है बेटा, ए वाले पॉइंट पे रखना है, राइट। ए वाले पॉइंट पे रख के क्या करो, आर्क बना दो, ऐसे और ऐसे करके आर्क बना दिया। तो कैसे आपने आर्क बनाया, ये आर्क आपने बनाया कि नहीं बनाया, इसका नाम कुछ ई एफ और जी रख दिया, है ना। अब जो फिफ्थ स्टेप है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये वाला स्टेप क्या है, this is your important step, right. अब यहां पर क्या करना है, taking the place the point on the tip of the compass at the point C. C पे रखो, यहां पर क्या रखा, सी पे रखा, and adjust the opening so that the pencil tip is at the D. तो हमें यहां पर ऐसे इसको एडजस्ट करना है, सी पे रख के डी तक एडजस्ट करते हुए जाना है। तो हमारा क्या हुआ, कॉम्पास ये सेट हो गया, राइट। जैसे ये सेट हुआ तो इसको क्या करेंगे, जाके जाके जैसे ही हम पहुंचेंगे इसको हम जी पे रखेंगे। क्या रखेंगे, now with the same opening, same opening के साथ in the step five with G, मतलब ये जो पॉइंट जी था as the centre draw the arc cutting at E F at H. तो सेम पे उठाओ और सुई से ऐसा कट कर दो। जैसे तुमने कट किया तो तुम ध्यान से देखो बच्चे कि क्या ये वाला एंगल जो तुमने अभी मेजर किया तो क्या ये वाले एंगल के बराबर है कि नहीं है, हाँ या ना। तो ये जैसे बराबर हुआ तो स्टेप सेवन में क्या करो, सीधे एच से क्या करो, ए एच से लाइन गुजार दो। तो क्या आपने ये वाला एंगल is equals to ये वाला एंगल बनाया कि नहीं बनाया, और जैसे दो एंगल सेम हो गए तो ये एंगल कैसा बिहेव कर रहा है, ऑल्टरनेट एंगल जैसा बिहेव कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ऑल्टरनेट एंगल जैसा बिहेव कर रहा है। और ऑल्टरनेट एंगल्स कब इक्वल होते हैं, जब लाइंस क्या होती है, पैरेलल होती है। तो can we say note that angle A B C and B A H, B A H are alternate interior angles and therefore M is what, parallel to N. आया ये चीज की नहीं है, very very simple, very simple. पहले क्या करना है, एक लाइन बनाना है, लाइन पे एक पॉइंट लो और एक बाहर पॉइंट लो, दोनों को उठा के ज्वाइन कर दो। फिर एक आर्क लो, वहां बी पॉइंट पे रख के एक आर्क बनाया, फिर आर्क से क्या करना है, सेम वही ए पॉइंट पे रखो, उधर भी वही सेम आर्क बना दो, वो बनाया। उसके बाद क्या करना है, जो एंगल मेजर करना है वो एंगल आपने मेजर किया और वो एंगल मेजर किया हुआ आपके एंगल्स इक्वल हो गए। Therefore what we say that both the angles are equal and they are behaving are what, alternate angle, therefore these two lines are what, parallel. आप ऐसे बना लो, बहुत सिंपल, बहुत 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 सिंपल। बनाया कि नहीं बनाया? अगर आपने बनाया है तो लिखो मैम चैट बॉक्स में I did this in this way.
अब कुछ स्कूल्स में या कुछ वही वही आप कहीं पर भी देखोगे कुछ जगह आपको कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से भी सिखाते हैं, तो आपकी इच्छा है आप ऑल्टरनेट एंगल से सीखो क्योंकि एनसीईआरटी में ऑल्टरनेट एंगल से दिया हुआ है, चाहो तो इसको कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बना के भी कर सकते थे। तो मैंने एनसीईआरटी के थ्रू गई तो I am going with the alternate angle, चाहो तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से भी चल सकते हैं। अब तो ये हो गया पैरेलल लाइंस बनाना, राइट। बनाया तो क्या लिखेंगे, चैट बॉक्स में लिखेंगे। क्या लिखेंगे, चैट बॉक्स में लिखेंगे। अब अपन लोग बनाने जा रहे हैं ट्रायंगल्स का कंस्ट्रक्शन। तो ट्रायंगल्स की कंस्ट्रक्शन से पहले कुछ एक फटाफट बातें जो हमने कर रखी हैं उसको एक बार रिकॉल करते हैं। क्या बोला है कि हमने ट्रायंगल्स को कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी से क्लासिफाई किया था। क्या क्लासिफाई किया था कि जो एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है बेटा, एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है that is what, that is two interior angle का sum is equals to what, exterior angle के सम के बराबर होता है कि नहीं होता, ये अपन ने किया हुआ है। थर्ड हमने पढ़ा हुआ है कि angle sum of a triangle is equals to what बेटा, 180 degree, that is angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is what, 180 degree, right. Now coming to your third thing, ये चीज हमें पता है कि length of the two sides of a triangle is what, always greater than that is what of third side और not, that is this is side A, this is side B and this is side C. तो side A plus side B should be what, greater than that of C, और हर कंडीशन में अप्लाई होता है। फिर हमने पढ़ा पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम किसमें अप्लाई होता है, एक राइट एंगल ट्रायंगल में अप्लाई होता है। तो राइट एंगल ट्रायंगल में क्या बोलता है, अगर एक साइड ए है, this is your leg A, right, फिर क्या बोला है, this is your leg B, तो बी का square is equals to what, hypotenuse और not, that is C square और not. So this one is you known as what बेटा, हाइपोटेन्यूस और नॉट, टेनियस, राइट। और यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, B plus C should be greater than that of A, और, uh, B plus, uh, sorry A plus C होना चाहिए था ये, रुको एक second, that is A plus C should be greater than that of B. तो ये सारी पॉसिबिलिटीज क्या होनी चाहिए, एक ट्रायंगल में सेटिस्फाई होगा तभी आपका ट्रायंगल का फॉर्मेशन पॉसिबल है, अदरवाइज आपका ट्रायंगल का फॉर्मेशन नहीं पॉसिबल है। फिर बोलोगे कि मैम इसमें कॉन्ग्रुएंसी से कैसे रिलेटेड है, कॉन्ग्रुएंसी से ही रिलेटेड है, क्योंकि ट्रायंगल का तभी कंस्ट्रक्शन हो सकता है। We say that that draw if any of the following measurement are given. तो कभी भी we saw that the triangle can be drawn, triangle तभी ड्रॉ हो सकता है जब ये तीन सारे मेजरमेंट्स दिए हों। तो पहला क्या बोला, तीन साइड्स दिए हों। तो तीन साइड्स का मतलब क्या, side side side, right और नॉट। तीन साइड का मतलब तीन साइड साइड। फिर क्या बोला है, two side and the angle between them. तो ये क्या तुमको एस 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 वाली फीलिंग आ रही है कि नहीं आ रही है। फिर बोला है two sides and the angle between them. तो two sides and angle between them का मतलब क्या हो गया, साइड एंगल साइड। क्या ये तुमको साइड एंगल साइड का फीलिंग दे रहा है कि नहीं दे रहा है, हाँ या ना। फिर तीसरा चीज बोला है two angle and the side between them. तो टू एंगल्स, ये कैसा है, two angles and the side between them. तो ये कैसा दिख रहा है, एंगल साइड एंगल का रूल दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, हाँ या ना, हाँ या ना। ये ऐसी वाली फील दे रही है। और फोर्थ क्या दे रखा है, the hypotenuse and a leg in the case of a right angle triangle.
We will, we will now attempt to use these ideas to construct the triangle. तो मतलब क्या कि हाइपोटेनस मतलब राइट एंगल ट्रायंगल बनाने के लिए हमें क्या क्या पता होना चाहिए, हाइपोटेनस पता होना चाहिए और एक साइड, कोई भी एक साइड पता हो और 90 डिग्री पता हो, तो हम क्या बना लेंगे, एक राइट एंगल ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर लेंगे कि नहीं। एक 90 डिग्री पता हो, हाइपोटेनस पता हो और एक साइड का लेंथ पता हो, तो तुम्हें आर एच एस की कॉन्ग्रुएंसी का तुम्हें क्या दिख रहा है, तुम्हें फील आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो कभी भी आपको ट्रायंगल्स बनाना हो तो पहले क्या करो, एक रफ फिगर बनाओ, मस्त सा एक रफ फिगर बनाओ। फिगर बनाने के बाद देखो क्या इन सब की सारी क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो रहे हैं, हाँ। फिर क्या उसके पहले जो अभी हमने पढ़ा triangle inequality, triangle sum properties, Pythagoras theorem, वो सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जब वो सेटिस्फाई हो रहा है तभी आपका कंस्ट्रक्शन होगा, अदरवाइज आपका कंस्ट्रक्शन पॉसिबल नहीं है। मैं आपको दिखाती हूँ। चलो let's do one first question. First criteria is what, SSS, right? When the three sides are given, that is SSS criteria होगा। तो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, draw triangle ABC with the side AB is 6 centimetre, BC is 5 and AC is 9 centimetre. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक रफ फिगर बनाएँगे। हमारा सबसे पहला काम होता है रफ फिगर, और रफ फिगर के हिसाब से ही हम चलेंगे। तो रफ स्केच हमने बना दिया, दैट इज ABC, ये 6 सेंटीमीटर, ये 9 और ये 5। तो सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, दैट इज स्टेप 1, ये तो हो गया। स्टेप 2 क्या होगा, स्टेप 2 में हमें क्या करना है, 6 सेंटीमीटर का लाइन बनाया, राइट, 6 सेंटीमीटर का ए बी लाइन सेंटीमीटर बनाया। फिर आपके रफ फिगर में बी सी और ए सी कितना था, 9 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर। तो स्टेप 3 क्या करेंगे, draw taking point A, from the point A, क्या सर, देखो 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 तुम्हारा क्या था, ऐसा था, मैं दिखाती हूँ, ए था, ये बी था और ये सी था, राइट। दिस इज 6 सेंटीमीटर और ए सी कितना था, 9 सेंटीमीटर। तो अब यहां पर ए पॉइंट पे C is 9 centimeter away, so take A as center and draw an arc of what, 9 centimeter or not. तो अपना कॉम्पास नीडल खोलो, इससे ऐसे खोलो और 9 सेंटीमीटर मेजर करो। क्या करो, 9 सेंटीमीटर को मेजर करो। अपने कॉम्पास नीडल को ए पे रखो और एक मस्त सा ये 9 सेंटीमीटर का आर्क बनाओ। देखा कि नहीं दिखा? यहां पर क्या रखो, ए पे सेंटर रखो और 9 सेंटीमीटर का आर्क बनाया। फिर स्टेप 4 क्या बोलता है, सिमिलरली यहां पर आपने 9 का बनाया कि नहीं बनाया, ये 9 का बनाया। अब आपको क्या बोल रहा है कि जो आपका ट्रायंगल था, this is A, this is B and this is C, this is 6, this is 9 and this is 5। अब देखो इस ट्रायंगल में <clears throat> बी से सी तक का डिस्टेंस कितना था, 5 सेंटीमीटर का था। तो फिर से क्या करना है, कॉम्पास नीडल को 5 सेंटीमीटर पे ओपन करो। फिर क्या करो, बी पे रखो और एक आर्क काटो। तो बी पे जैसे रखोगे तो एक आर्क कट गया कि नहीं कट गया। अब जहां पर ये आर्क मिले तो उनको क्या करो, अपने लास्ट पॉइंट में इस तरह से ज्वाइन कर दो, and that point is what, C. तो this is 9 centimetre, this is 6 and this is 5। So this is your what, required triangle. अब इस रिक्वायर्ड ट्रायंगल में पहली बात एक चीज देखो, कि यहाँ पर क्या sum of the three side is always greater than that of the third side है कि नहीं है। देखो नाइन प्लस फाइव, देखो नाइन प्लस फाइव क्या always greater than that of six है? परफेक्ट, राइट। क्या सिक्स प्लस फाइव हमेशा नाइन से बड़ा है? हाँ मैम। क्या nine plus five six is greater than that of five? हाँ या ना? तो ट्रायंगल इनइक्वालिटी भी होल्ड कर रहा है, एस एस भी रूल होल्ड कर रहा है, तो ये क्या होगा, ये ट्रायंगल ऐसे कंस्ट्रक्ट होगा। होपफुली आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। एंड इसके जो Notes है बेटा, these notes are available on the PW app, you go and get the, uh, uh, Notes from there, क्योंकि बार बार सारी चीजें लिखने की जरूरत नहीं है, राइट। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, क्वेश्चन ये पूछती हूँ कि अगर आपके सामने इज दिस राइट, अगर आपको मैं बोलूँ कि इस ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करो, क्या आप कंस्ट्रक्ट कर पाओगे? करके दिखाओ। अगर आप करते हो, इसका जवाब आप दोगे चैट बॉक्स में। ये मैं देती हूँ कि लिखना है कि चैट में क्या लिखना है, is it possible to construct a triangle two four four and six. एक बार इसको कंस्ट्रक्शन करिए आप, रीजन लिखो कि why we can not construct, write that in a chat box and I definitely try to like your comment and say yes you are right. Yes, so please do this in your like, in the chat box कि ma'am we can not do the construction of this triangle. Reason भी लिखो, रीजन ये लिखो कि ma'am I tried making the construction and it is not possible to make it. Reason, पहला मैं एक रीजन आपको देती हूँ। रीजन क्या है कि यहाँ पर टू प्लस टू कितना है बेटा, two plus two is not greater than that of six. तो ट्रायंगल इनइक्वालिटी तो यहीं पर ही नहीं satisfy, triangle inequality not satisfy, triangle inequality not satisfied. तो ये triangle, so triangle can not be form, बना के देखो, ट्रायंगल कैन नॉट बी फॉर्म्ड, एक बार बनाओ, कैन नॉट बी फॉर्म्ड। ये मैं रीजन लिख दे रही हूं एक बार के लिए, पर आप इसको रीजन के साथ लिखो। देखते कितने बच्चे वीडियो को देखते और रीजन के साथ बराबर से लिखते कि ma'am I really did the construction but it's not possible to do it, right. Now coming to your second criteria, what is your second criteria? Is side angle side criteria. It means what, तुम्हें दो साइड और एक इंक्लूडेड एंगल पता होगा। तो क्या होगा, पहले चलो क्वेश्चन से करते, फटाफट क्वेश्चन से करते हैं। क्या दे रखा है, construct a triangle L M N with L M as eight centimetre, L N as five centimetre and L, angle L N L M is sixty degree. तो पहले क्या करना है, rough sketch, always make a rough sketch. Rough sketch बनाया तो रफ स्केच में आपने देखा एल एम एन, तो यहां पर लिखा आपने एट सेंटीमीटर, इसको सिक्सटी और इसको फाइव, राइट। अब जब आप इसने इसको ऐसे लिखा, अब कुछ बच्चे ऐसे सोच रहे होंगे कि मैम हम इसको एल, इसको एन और यहाँ पर एम ले लें, चलो कोई नहीं। तो ये कितना होगा, एल एन कितना है, दिस इज फाइव।
एंड एंगल एल कितना है, 60 है और ये कितना है, 8 सेंटीमीटर। तो तुम चाहो ये फिगर बनाओ या ये फिगर बनाओ, चॉइस तुम्हारी है, right. Both are correct, there is no problem, the way I make it's fine. तो सबसे पहले आप क्या करोगे स्टेप में, आप खुद से सोचो, अगर इस फिगर को आपको बनाना होगा तो सबसे पहले आप क्या बनाओगे, पहले आप बनाओगे बेस लाइन। तो क्या बनाओगे, 8 सेंटीमीटर की एक लाइन बनाओगे, that is your step 2। तो क्या किया, draw line segment of line 8 centimetre बनाया, है ना। फिर इसके बाद आपको क्या बोला था, 60 डिग्री भी यहाँ पर मौजूद है। तो ये 8 था, ये 60 था और ये 5 था। तो ये क्या था, एल, एम और एन। मैं बार बार बना देती हूँ। तो पहले क्या बनाओगे, यहाँ पर 60 डिग्री बनाओगे। तो have you made, this is your 60 degree, draw an angle of 60 degree at the point L, name this as L O. फिर इसके बाद क्या था, आपको ये चीज पता था कि ये 8 है, ये 60 है और ये कितना है, 5 सेंटीमीटर। तो पहली बात ये वाला जो डिस्टेंस होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो क्या करोगे, 5 सेंटीमीटर का take L as a centre, मतलब क्या करो, एल पे सेंटर का मतलब क्या, एल पे अपना नीडल रखो और 5 सेंटीमीटर का क्या करो, आर्क कट कर दो। तो आर्क जैसे कट किया तो ये क्या हो गया, एन पॉइंट आएगा कि नहीं आएगा। तो इसको उठाओ और नेक्स्ट स्टेप में एम से ज्वाइन कर दो। So this is your what, required triangle. Very easy बेटा, very easy, you can do this और normally you can do it. उठाओ बेटा पेन कॉपी उठाओ, एकदम बराबर से सारी चीजें दिख रही हैं। चलो मैं एक और आपसे चीज पूछती हूँ, थिंक। अब मैंने आपसे पूछा कि आपके पास एक ट्रायंगल एबीसी है जिसमें एबी की लेंथ 3 है, एसी की 5 है और एंगल एलसी कितना है, 30 degree. Can you draw this triangle? देखो पहले रफ फिगर, हमेशा रफ फिगर हेल्प करता है। तो क्या नाम दिया, A, this is B and this is C, this is 3 and this is AC is 5 and angle C is what, 30 degree. पहली बात, क्या ये साइड एंगल साइड का रूल फॉलो कर रहा है? Is it following the side angle side rule? Is it following the side angle side rule? पहली बात तो साइड एंगल साइड का रूल नहीं फॉलो कर रहा है। तो अब इसको मैम हम बनाएंगे कैसे? तो यार देखो, इसको मतलब ये ऐसे तो बनाना इजी नहीं है, क्योंकि हमें सबसे पहले एक लाइन बनाना होता है which is a base. तो बेस को हम ऐसे बना लेते हैं, इसको हम ले लेते हैं, this is B, this is A और सी, मैं ऐसे कर देती हूँ। तो इसको मैं 3 सेंटीमीटर कर देती हूँ और ए सी को मैं 5 सेंटीमीटर कर देती हूँ और, अ, एंगल सी को 30 कर देती हूँ, राइट। ये सही है ना, है ना। अब पहली बात तो आप अगर कॉम्पास लोगे तो सबसे पहले क्या करोगे, बी ए का एक लाइन सेगमेंट बनाओगे 3 सेंटीमीटर, राइट। अब इसके बाद आपको ये वाला एंगल तो पता ही नहीं है ना, अभी इसके पहले आपने क्या किया था, इसके बीच वाला एंगल पता था और आपने उठा के मार्क कर दिया था, पर क्या यहाँ पर आपको एंगल पता है? नहीं पता है। So can you make this triangle? No.
No, simply no. और इसको आप रीजन लिखो proper in the chat box. मैंने तो बोल दिया, पर let's see कि how many of you are going to write in the chat box. Chat box में लिखो, I try to comment it और I say like the comment. Please इसको लिखो कि इसमें आंसर नो, मैंने तो रीजन दिया, पर रीजन क्यों लिखोगे वो आपको लिखना पड़ेगा। When you write it then there is thing in your mind कि हाँ ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। Coming to your third criteria. Third criteria क्या है बेटा? एंगल साइड एंगल का क्राइटेरिया। तो एंगल साइड एंगल का मतलब क्या? एंगल साइड एंगल मतलब दो एंगल और इंक्लूडेड एक साइड हो, है ना। तो पहले अगर इसको एक क्वेश्चन से करते हैं, क्वेश्चन क्या है? Draw triangle ABC with angle B 60 degree, angle C 70 degree और बीसी कितना 8 सेंटीमीटर। तो सॉल्यूशन क्या दिया हुआ है? पहले क्या करेंगे, एक रफ स्केच। क्या बनाएंगे? एक रफ स्केच। तो हमेशा साइड ऐसा लो जो बेस में आए। क्या है? बेस पे आए। तो ये 8 है, ये 6 है और, अ, ये 6 नहीं दिया हुआ है, राइट? I guess ये गलती से बन गया है, तो इसको रिमूव कर दे आप, राइट। तो ये कितना हो गया? This is 8, this is 60 and this is 70। This is all what is is given. तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप क्या होगा, मन की आंखों में सोचो। तो सबसे पहले आप क्या बनाओगे, बीसी का लेंथ बनाओगे। तो बीसी का लेंथ क्या होगा, that is 8 centimetre आपने बनाया। फिर क्या करोगे, आपका जो ट्रायंगल था, this is B, this is C and this is A. तो यहां पर क्या बनाओगे, 60 डिग्री, और यहां पर क्या बनाओगे, 70 डिग्री बनाओगे कि नहीं बनाओगे। और ये 8 था, तो बी वाले पे क्या करोगे, 60 डिग्री बनाओगे कि नहीं बनाओगे। तो बी पे आपने कैसे किया, एक 60 डिग्री बनाया, है ना, ये ऐसे बनाया। फिर सी पे क्या करोगे, इसको हटा दो बच्चे, ये रॉन्ग है, है ना। फिर क्या करोगे, सी पे क्या करोगे, सी पे आप फिर से क्या करोगे, सी पे आप क्या करोगे, ये नहीं दिया हुआ बच्चे, ये थोड़ा सा मिस्टेक है। तो सी पे क्या करोगे, ये 60 था, ये कितना था 70 था और ये कितना था 8 था। तो अब सी पे क्या करोगे, एक 70 डिग्री का एंगल बनाओगे कि नहीं बनाओगे। अब 60 डिग्री का एंगल हम किससे बना सकते थे, अपने प्रोटेक्टर से बना सकते थे। और 70 डिग्री का एंगल हम किससे बनाएंगे, कॉम्पास से बनाएंगे। तो कॉम्पास से क्या किया, वो 70 डिग्री बनाए और दोनों जाके जहां पर मिलेंगे वो वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, आपका ए पॉइंट हो जाएगा। So this is your what, required triangle. Very easy, very very easy chapter ma'am, very easy chapter. चलो अब ये सोच के मुझे जवाब दो, अगर आपके पास एक ट्रायंगल दिया हुआ है, राइट, अब बताओ can you draw this question, you have to answer me without, पहले मुझसे पहले अगर कोई आंसर करता है चैट बॉक्स में तो लिखो कि ma'am I answered you before your explanation that yes और नो, राइट। सो लिखो क्या दिया हुआ है, पहले हम रफ फिगर बनाते हैं। तो एंगल ए सी क्या है, हम इसको नीचे ले लेते हैं और इसको बी, ए बी सी। तो एंगल ए कितना दे रखा है 60, एंगल बी कितना दे रखा है 50 और ए सी कितना दे रखा है 7 सेंटीमीटर। क्या हम यहाँ ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, सोचो।
क्या हम ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं? ये तो एंगल एंगल साइड दिया हुआ, तो ma'am angle angle side criteria तो पता नहीं होता है कि नहीं होता, पर अब थोड़ा सा बुद्धि लगाओ, थोड़ा सा इसको अपने माइंड को एक्सपैंड करिए आप। अगर ये बी है, ये ए है और ये सी है, अगर ये 50 डिग्री है और ये 70 डिग्री है तो ये वाला एंगल कितना होगा? तुम्हें ये एंगल पता है, इसके लिए तो हमें कोई लोड नहीं लेना है। क्या है, इसके लिए तो कोई लोड नहीं लेना है। तो ये वाला एंगल कितना है, दिस इज 50 60, अच्छा 50 60 है, this is 60, sorry this is 50 60। तो ये 50 और 60 कितना होता है, 110, और 180 में से 110 माइनस करो तो कितना होगा, angle C will be what, 70 degree and this is what, 7 centimetre, right. तो क्या एंगल साइड एंगल का रूल बना कि नहीं बना? यहाँ पर एंगल साइड एंगल का रूल बना कि नहीं बना? तो ट्रायंगल आप बना पाओगे कि नहीं बना पाओगे? Yes, you can make a triangle. Reason क्यों? क्योंकि अगर आप एंगल एंगल साइड बोलो या एंगल साइड एंगल बोलो, दोनों बात बराबर है। अगर दो एंगल पता तो थर्ड एंगल तो हम अपने मन से निकाल सकते कि नहीं निकाल सकते? हमने थर्ड एंगल निकाल लिया और ये वाली प्रॉपर्टी क्या हो गई, सेटिस्फाई होने लगी। इस वजह से हम ट्रायंगल क्या कर सकते, बना सकते। तो लिखो मैम कि एंगल साइड एंगल वाला जो क्वेश्चन था मैंने आपसे पहले चैट बॉक्स में लिख दिया, आप एक्सप्लेन भी नहीं किए थे, तो उसे क्या लिखना है, चैट बॉक्स में लिखना है, right. Now coming to your last criteria, what is your last criteria, that is your RHS। तो आरएचएस क्राइटेरिया क्या बोलता है? पहली बात तो आरएचएस क्राइटेरिया सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल में लगता है। किस में लगता है? राइट एंगल ट्रायंगल में। राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम भी क्या होना पड़ता है, सेटिस्फाई होना पड़ता है, हाँ या ना। तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि आपके पास क्या है, draw triangle P Q R S which is right angle at P, मतलब 90 डिग्री किस पे है, पी पॉइंट पे है। क्यू आर की वैल्यू कितनी है बेटा, 7 है, और पी क्यू की वैल्यू कितनी है, 4.5 सेंटीमीटर है। तो पहला क्या करेंगे मैम, रफ स्केच बनाएंगे। तो रफ स्केच बनाया तो पी क्यू की वैल्यू कितनी दे दी, 7.5, 4.5। पहले क्या करो, कभी भी तुम्हें एक राइट एंगल ट्रायंगल हो तो पहले आपसे जब बोले कि राइट एंगल एट पी है, पी पे बना दिया, फिर आपसे बोला है पी क्यू एंड आर, तो पी फिर यहां पर चाहे क्यू ले लो और यहां पर आर ले लो। अगर यहां पर क्यू लेते, मान लो यहां पर क्यू लेते तो ये कितना आता 4.5 और ये आता 7। तो पर मैम इस समय कंस्ट्रक्शन करने में दिक्कत होती है क्योंकि हमें हमेशा एक बेस लाइन की वैल्यू चाहिए होती है। तो instead of not drawing this हम क्या ड्रॉ करते, हम ऐसे ड्रॉ करते, हम इसको ड्रॉ करते P, फिर यहाँ पर लिखते मैम Q और यहाँ पर लिखते थे R। तो ये कितना है बेटा 4.5 और ये कितना है 7। इस तरह से फिगर को जज करते हैं। अगर कभी भी राइट एंगल ट्रायंगल आए तो पहले सबसे पहले अपने राइट एंगल की पोजीशन फिक्स कर दो, फिर उसके हिसाब से P और बाकी जो नंबर दो, दो वर्टिसेस हैं उसके नेमिंग उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट कर दो। ये भी सही है, पर यहाँ पर क्या होगा, 4.5 यहां पर बन रहा था, थोड़ा बनाने में दिक्कत होगी। तो सबसे पहले आपको पता, अभी तक अभी हम क्या करते हुए आए, सबसे पहले सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, 4.5 का एक लाइन सेगमेंट बनाएंगे। तो क्या बनाया, 4.5 लाइन सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट बनाया। अब P पे क्या करेंगे, एक 90 डिग्री बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे, P पे एक 90 डिग्री बनाया, हाँ कि नहीं। जैसे P पे 90 डिग्री बनाएंगे तो ये P पे 90 डिग्री बन गया। अब हमको एक चीज पता है, क्या पता है, P पे 90 डिग्री था और P और Q के बीच में डिस्टेंस कितना था, 4.5। और हमें एक चीज ये भी पता था कि ये डिस्टेंस कितना है, यहां से Q से लेके R तक का डिस्टेंस, जो ये वाली लाइन है 7 सेंटीमीटर का। तो आप अपने कॉम्पास पे क्या करेंगे मैम, 7 सेंटीमीटर का क्या करेंगे, आर्क लेंथ ओपन करेंगे और उसको उठा के Q पे रख देंगे और सुई से जहां पर आएगा उसको मार्क कर देंगे। तो क्या लिखा हुआ है, take Q as a center and draw an arc of 7 centimeter, intersect PS at at what? R पे करेगी कि नहीं करेगी? जैसे ये R पे करेगा तो this is your what required triangle, right or not? So hopefully you people have understood this concept really really well. बहुत आसान सा चैप्टर है, सिर्फ और सिर्फ एक बार आपको क्या करना है, सिर्फ एक बार सारी चीजों को कॉम्पास से लेके प्रैक्टिस करना है। Once you do the practice you are really really good to go with all these things. बस यहां पर पता, आपको मैं सच बता रही हूँ, बहुत सारे बच्चे हैं जो बड़े बच्चे हैं उनको यही नहीं पता कि ट्रायंगल कब कंस्ट्रक्ट कर सकते कब का नहीं कंस्ट्रक्ट कर सकते। बहुत सारी मिसकंसेप्शंस होते हैं। तो ये आपका क्लास 7 स्टैंडर्ड में सिखाया जाता है कि ट्रायंगल तभी कंस्ट्रक्ट होता है जब आपके पास जो आपके क्राइटेरियाज है, जो S S, S S S, A S S, A S A और आर एच एस जो क्राइटेरिया है, उन क्राइटेरियाज को अगर वो सेटिस्फाई करता है तभी आप ट्रायंगल बना सकते हो, otherwise you can not make a triangle. आपको सेम क्वेश्चन जब आप क्लास टेंथ में आते हो तो ये एक पार्ट है, एक पार्ट है उस क्वेश्चन का जहां पर आप आगे की कंस्ट्रक्शन करते हो। So you have to be very thorough with it, just practice and just make your concept very very clear. And मैंने आपसे जो भी क्वेश्चन आज, आज पूछे हुए हैं उसको क्या लिखना है, चैट बॉक्स में प्रॉपर मेंशन करो कि ma'am I know what you are going to say, this is my answer and this answer is correct and I answered you before you, right, I answered before you and I will be really happy because कुछ बच्चे जब लिखते हैं क्लास में कि मैम मैंने आपसे पहले कर लिया, that is really nice कि you people are studying and doing well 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 in the class. So तब तक के लिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर के लिए। So bye bye, take care and tata.